ओम नमः शिवाय। सभी स्वर साधकों को, योग प्रेमियों को मेरा प्रणाम। आज हम स्वर विज्ञान के तीसरे भाग में कुछ विशेष बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। यदि आप स्वर योग को सिद्ध करना चाहते हैं, उसकी साधना के क्या क्या उपाय हैं, किस प्रकार से अभ्यास करके आप अपनी साधना को आगे बढ़ा सकते हैं, किस प्रकार के जीवन में छोटे छोटे परिवर्तन करने के बाद आप अभूतपूर्व परिणामों को महसूस कर सकते हैं। मेरी बात को समझने का प्रयास करें। अनेक अनेक लोगों से मैं मिलता हूँ, वो निरंतर pranayama करते आ रहे हैं, प्रतिदिन pranayama का अभ्यास करते हैं, लेकिन स्वर विज्ञान के बारे में कुछ जानते नहीं। लेकिन स्वर विज्ञान का उन्हें कुछ बोध नहीं, उसी के बिना ही pranayama किए जाते हैं। लेकिन ध्यान रखना कि इस प्रकार है जैसे आप कोई सब्जी बनाएं और आपको कुछ मसालों का पता नहीं, किस मसाले का क्या स्वाद है, किस मसाले की क्या शक्ति है, अगर आप उसे नहीं जानते तो ये बहुत कठिन होगा आपके लिए एक स्वादिष्ट भोजन पकाना। इसलिए स्वर विज्ञान की शक्ति इस प्रकार ही समझें जैसे मसाले भोजन में स्वाद का भंडार ला देते हैं, उसी प्रकार स्वर विज्ञान pranayama अभ्यास करने वालों को अति अति लाभ देने वाला होता है। यदि आप pranayama का अभ्यास करते हैं, कपालभाति, उज्जाई, भ्रामरी, भस्त्रिका इत्यादि pranayama, और यदि आप नहीं जानते कि स्वर विज्ञान का क्या संबंध है pranayama से, तो आप पूर्ण लाभ pranayama का नहीं ले पाएंगे। उसका कारण यह है क्योंकि आप अपने सूर्य और चंद्र स्वर के प्रति अवेयर नहीं हैं। सूर्य और चंद्र अर्थात शरीर का तापमान, सूर्य अर्थात गर्मी, चंद्र अर्थात सर्दी। याद रखिए, भगवान शिव ने पार्वती को उत्तर दिया था। पार्वती ने पूछा, हे भगवान, मन को कैसे शांत करूं, आनंद को कैसे प्राप्त हो जाऊं? भगवान बोले, पार्वती, अंदर आती हुई और बाहर जाती हुई श्वास के मध्य में ठहर जा, आनंद को प्राप्त हो जाएगी। यही संदेश स्वर विज्ञान का है, यही संदेश शिव स्वरोदय का है। अब आप इस बात को समझ लें कि किस प्रकार से आप अपनी स्वर साधना को आगे बढ़ा सकते हैं। सबसे पहला काम आप ये करें, अंदर जाती हुई और बाहर आती हुई श्वास के प्रति सजग हो जाएं। ऐसा नहीं कि अगर आप आधा घंटा pranayama करें तो आधा घंटा ही ये काम करना है, पूरा दिन ये निरंतर साधना चलती रहेगी। सिर्फ श्वास को देखने का प्रयास करें। कुछ किसी से बात कर रहे हैं लेकिन अंदर लय लगी हुई है, अंदर सुमिरन चल रहा है उस प्रभु का श्वास के माध्यम से। एक कड़ी बन गई ना, एक सीढ़ी बन गई एक दूसरे के साथ। इस प्रकार से यदि आप अकेले बैठे हैं, आप भोजन कर रहे हैं, आप पैदल चल रहे हैं या कोई और काम कर रहे हैं, अपनी श्वास के प्रति सजग रहें, हमेशा सजग रहें। यह एक छोटा सा अभ्यास लेकिन आपकी स्वर साधना को बहुत आगे बढ़ाने वाला है, बहुत आगे लेके जाने वाला है। जब आप अंदर आती हुई बाहर जाती हुई श्वास के प्रति सजग हो जाएंगे, अगला चरण सेकंड स्टेप में आप महसूस करेंगे कि आप श्वास के तापमान को महसूस करने में सक्षम हो गए हैं। अब आप महसूस कर पाते हैं आपकी श्वास कब थोड़ी सी ठंडी, कब थोड़ी सी गर्म बाहर जाती है। यह बहुत ही बड़ी सफलता होगी यदि आप इसको महसूस करते हैं। अब इसको, इस साधना को, इस फल को हम pranayama में प्रयोग करेंगे। अनेक प्राणायामों में आप इस बात को महसूस कर पाएंगे कि शरीर की इम्यूनिटी, जो प्रतिरोधक क्षमता है, किस प्रकार pranayama से बढ़ती है। अगर उसमें स्वर योग नहीं होगा, स्वर विज्ञान नहीं होगा, तो वो साधना बहुत ही बहुत लंबा मार्ग हो जाएगा, बहुत ही लंबा मार्ग हो जाएगा। आपने मुंबई से बेंगलोर जाना है तो समझ लो पहले मुंबई से अहमदाबाद, फिर जयपुर, फिर दिल्ली, फिर कलकत्ता, फिर भुवनेश्वर, फिर बेंगलोर जाएंगे। इतना लंबा रास्ता जाएंगे। हम सीधा ही जाएंगे ना मुंबई से बेंगलोर वाया गोवा। तो इस प्रकार आप स्वर योग को अपनाकर अपनी pranayama की साधना को गहरा कर सकते हैं। आज का पहला सूत्र, आप लंबी श्वास लें और छोड़ें साधना के समय, और ऐसा प्रयास करें नासिका के अग्रभाग से लेकर और अपने पेट तक, अपनी नाभि तक श्वास को आपने देखना है। अंदर आती हुई श्वास और बाहर जाती हुई श्वास, अपनी श्वास के दर्शन कर लें। जब तक आप श्वास के दर्शन करना नहीं सीखेंगे, हम दूसरे कदम पर नहीं बढ़ पाएंगे आगे। तो इसमें समय लगेगा थोड़ा, लगभग मैंने देखा है आमतौर पे 3 से 4 महीने का समय लगता है इसमें, जब हम अपनी श्वास को नासिका के अग्रभाग से लेकर नाभि तक देख पाने में सक्षम होते हैं।
ऐसा करने के बाद आप श्वास की गति के प्रति सजग हो जाएंगे। आपको महसूस होगा कब श्वास मेरी तेज हो जाती है, कब श्वास मेरी धीरे हो जाती है, क्या क्या मेरे मन में और शरीर में परिवर्तन आते हैं श्वास की गति बढ़ने और धीमे होने से। अगर आप मेरे वीडियो का यह तीसरा भाग देख रहे हैं तो मैं ये आशा करता हूँ आप अब साधना पथ पर आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, क्योंकि पहले दो भागों में मैंने लाभ की बात की, लालच दिया आपको कि किसी बहाने से आप आ जाओ साधना करने के लिए। अनेक लाभ बताए, तरह तरह के लाभ बताए, जैसे बच्चे को, छोटे बच्चे को मिठाई देते हैं, इस प्रकार से वो आपके लुभावनी बातों में फंस जाता है ना, इसी प्रकार से मैंने आपको अनेक लाभ बताए साधना पथ पर आपको लाने के लिए। आप स्वर योग की साधना को अपने जीवन में उतार कर क्रांतिकारी आनंद पूर्वक लाभ महसूस कर पाएंगे, रोग को जड़ मूल से नष्ट करने में सक्षम हो पाएंगे। ऐसी मेरी कामना है। ऐसा भगवान शिव का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहे। और अब हम बात करते हैं किस प्रकार से हमने अपनी स्वर साधना को गहरे करते जाना है। दूसरा हिस्सा, पहला हिस्सा याद रखिए, अपनी श्वास के प्रति सजग हो जाएं। लंबी श्वास भीतर लें, लंबी श्वास बाहर निकालें। दूसरा कदम, अपनी श्वास को देखने का प्रयास करें, नासिका के अग्रभाग से लेकर और नाभि तक। कितना सुंदर दर्शन हो जाएगा वो, और आप इतना आनंद महसूस करेंगे। धीरे धीरे इसी अभ्यास के माध्यम से ही आप महसूस करेंगे कि मैं अब तो ध्यान में उतरता जा रहा हूँ, अरे बहुत आनंद आने लगा अब तो। इस प्रकार आपकी अनुभूति होने लगेगी जब आप श्वास को देखेंगे। श्वास कभी धीरे हो जाती है, कभी गुस्सा आता है तो श्वास तेज हो जाती है, कभी किसी से प्यार से बोलते हैं, मुस्कुराते हैं तो श्वास मध्यम हो जाती है, मंदी हो जाती है, धीमी हो जाती है। तब आप अपने इमोशंस के रिएक्शन महसूस करेंगे अपनी श्वास के लेने और छोड़ने पर, तो आप ये महसूस कर पाएंगे। तीसरी जो आपके हाथ में खजाना लगेगा तीसरी कड़ी में, तीसरे कदम पे, वो ये है कि श्वास की गति के धीरे या तेज होने से किस प्रकार आपके भाव, मन के भाव बदलते हैं, इमोशन चेंज होते हैं। आप इस बात को पकड़ गए, अब समझ गए। अब जब भी आप अपने मन के भाव बदलना चाहते हैं, अपने श्वास में परिवर्तन लेकर आएंगे। और श्वास में परिवर्तन किस प्रकार से लाएंगे? चंद्र और सूर्य को कंट्रोल करके।
सूर्य और चंद्र स्वर को नियंत्रण में करके आप अपनी श्वास में परिवर्तन लाएंगे। अब आप सब चीज़ें जोड़ पा रहे हैं एक साथ। मुझे आशा है आप समझ गए होंगे अब कि हम किस प्रकार से पहले यात्रा हमने शुरू की सूर्य और चंद्र से, और अब दोबारा किस प्रकार से हम सूर्य और चंद्र की बात कर रहे हैं कि सूर्य और चंद्र को कंट्रोल करने से किस प्रकार हमारे इमोशंस कंट्रोल होंगे। मैं अनेक जगहों पर जाता हूँ, अनेक बड़े बड़े स्कूलों में, यूनिवर्सिटी में, लोग जब टीचर बुलाते हैं मुझे, वो कहते हैं बच्चे तो कर लेंगे, हम आप हमें सिखाइए। तो वो कहते हैं गुस्सा बहुत आता है हमें। तो मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, सूर्य चंद्र को कंट्रोल करेंगे, सूर्य चंद्र पे साधना करेंगे, गुस्सा खत्म हो जाएगा। गुस्सा दबेगा नहीं, ध्यान रखना। गुस्सा अगर दब गया तो विष बनकर बाहर निकलेगा। एक दिन से अचानक से ही आप ऐसा महसूस करेंगे गुस्से का समुद्र फूट पड़ा, बांध टूट गया गुस्से का। लेकिन हमने वो काम नहीं करना, हमने तो एक एक बाल्टी कुएं से पानी बाहर निकाल के कुआं खाली कर देना है, ताकि वहाँ गुस्सा रहे ही नहीं, क्रोध रहे ही नहीं, इतने आप शांत हो जाएं। स्वर साधना आपको वहीं तो लेकर जा रही है जहाँ आपका गुस्सा दबेगा नहीं। ध्यान रखना, दमन नहीं करना हमने, किसी भी भाव का दमन नहीं करना हमने। यदि आप दमन करेंगे तो साधक ना बन पाएंगे। दमन करने से आप सिर्फ दिखावा कर पाएंगे, ढोंग हो जाएगा, ढोंगी बन जाएंगे, बाहर तो कुछ और, भीतर कुछ और। क्या आप ऐसा जीवन चाहते हैं? क्या आप ऐसी साधना चाहते हैं? मुझे आशा है नहीं। इसलिए तो मैं आपको बता रहा हूँ ये साधना का उपाय, ताकि आप ढोंगी ना होकर असल में किस प्रकार से अपने जीवन में परिवर्तन लाएं और इस साधना को अपने जीवन में उतार पाएं। अब हमने क्या करना है, क्रोध को भी हमने कंट्रोल कर लिया, एक्साइटमेंट जो होती है बहुत किसी भी चीज़ के प्रति, गर्मी है तो हे भगवान बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है, बहुत गर्मी है, लोग चिल्लाते ही रहते हैं, थोड़ा सा भी कंट्रोल नहीं अपने ऊपर। सर्दी है तो हे भगवान बहुत सर्दी, वही लोग जो गर्मी में इतना चिल्लाते हैं, थोड़ा सा भी सब्र नहीं होता, रहा नहीं जाता, वही सर्दी में बिल्कुल वैसे ही हो जाते हैं सर्दी में। अरे थोड़ा तो संयम रखो, थोड़ा तो कंट्रोल रखो। ऐसे कुछ खाना देखा, अरे बहुत टेस्टी खाना है, बहुत स्वादिष्ट खाना है, बहुत सारा खा लेते हैं, संयम नहीं है। थोड़ी सी भूख लगी तो पागल हो जाते हैं, भूख लगी, भूख लगी, खाना लाओ जल्दी। ये देखिए भाव किस प्रकार परिवर्तित होते हैं। आपने इन भावों पर अपने नियंत्रण रखना है। वो नियंत्रण होगा जब आप आज के दो कदम जो साधना के हैं उन पर आगे बढ़ेंगे। पहला कदम, श्वास को देखना शुरू करें। श्वास के प्रति सजग हो जाएं। लंबी गहरी श्वास भीतर, लंबी गहरी श्वास बाहर। दूसरा कदम, श्वास की गहराई को महसूस करें, नासिका के अग्रभाग से लेकर और नाभि तक, नाभि की गहराई तक। अभी तक तो ऐसा महसूस होता था श्वास सिर्फ गर्दन तक जाती है या ज़्यादा से ज़्यादा सिर्फ छाती में जाती है, छाती फूल जाती है ना ऐसे, लेकिन नहीं, हमारा योग के अनुसार, योगिक एनाटॉमी के अनुसार श्वास तो नाभि तक जाती है, जो नाभि हमारे शरीर का केंद्र है। आप हर श्वास में महसूस करेंगे नासिका से नाभि तक श्वास जा रही है और नाभि से ही बाहर निकल रही है, क्योंकि नाभि सिकुड़ के अंदर चली गई ना हर श्वास के बाद। इस प्रकार से आप हर एक श्वास में परिवर्तन महसूस करेंगे। और यदि आप कुछ अपनी समस्या को रखना चाहते हैं, यदि आप ऐसा महसूस करते हैं अरे स्वर साधना में तो मुझे ये समस्या आ रही है, तो आप मुझे लिख सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल हमने लिखी है हमारी टीम ने, जिसमें फेसबुक और हमारी वेबसाइट और इत्यादि सब कुछ है। यदि आप ऐसा चाहते हैं कि हम थोड़ा और काम करें इस विषय में और किसी अन्य अलग तरह से इसको आगे बढ़ाएं, स्वर साधना के बारे में कुछ आपको विशेष तौर पर बताया जाए, तो भी आप उसके बारे में संपर्क कर सकते हैं। और आशा है कि आपके लिए यह साधना परिवर्तन लाने वाली होगी और आप स्वर को समझकर, सूर्य और चंद्र को साध कर, चंद्र जो कि शिव के मस्तक पर विराजमान है, सब कष्ट दूर करने वाला है, सूर्य जो कि तेजदायक है, ऐसा तेज जो सब रोगों का नाश करने वाला है, इनकी साधना करके आप जीवन को आनंदमय रूप से बिता पाएं, ऐसी मेरी कामना है। धन्यवाद। ओम नमः शिवाय।